दोस्तों, आज हम लोग बात करने वाले हैं HW-7 Max, जो कि मार्केट में सबसे ज़्यादा बिकी है। ये smartwatch काफ़ी ट्रेंडिंग वॉच रही है, पर इस वॉच को लेकर के अक्सर रीसेलर्स का और कस्टमर का हमारे को कंप्लेन आया कि सर इसे कनेक्ट कैसे करना है, हमें कनेक्ट करना नहीं आना। तो आज के इस वीडियो में आपको इसका कनेक्शन के बारे में बताने वाला हूँ। उससे पहले इसका बेसिक मैं वॉच के बारे में बता देता हूँ। देख लीजिए, एकदम स्मूथ टच इस वॉच का, multiple menu style, O L E D curve display है इस वॉच का। और यहाँ पर आप मेनू स्टाइल से देख सकते हैं, फर्स्ट स्क्रीन से भी देख सकते हैं। काफ़ी शानदार इसकी बिल्ड डिस्प्ले क्वालिटी है, ये देखिए। तो अगर आप इस smartwach को ऑर्डर करना चाहते हैं तो हमें दिए नंबर पे Whatsapp और कॉल करके भी इसे ऑर्डर कर सकते हैं। अब हम बात करते हैं इसके अंदर में कनेक्शन के बारे में। तो सबसे पहले जब भी आप इसे कनेक्ट करना चाहते हैं, सबसे पहले आपको चाहिए कि एप्लीकेशन, फिर वो चाहे एंड्रॉयड हो या आईओएस। तो एप्लीकेशन का अगर आपको पता लगाना है तो सिंपली आप यहाँ पर देखिए, दूसरे मेनू स्टाइल में मैंने इजीली खोजा हुआ था, तो वो है ये। आपको यहाँ पर ये एक ऑप्शन दिखेगा मोबाइल वाला एरो, यहाँ पर आप देख सकते हैं ये एरो दिख रहा है, इस पर क्लिक कीजिए और ये आ गया इसका एप्लीकेशन। तो जैसे ही मैंने इसे स्कैन किया, मेरे सामने एप्लीकेशन आ गई वियर फिट प्रो, जिसे मैं इंस्टॉल कर लेता हूँ। फिर चाहे आईओएस हो या एंड्रॉयड हो, दोनों में आपको जाके इसे इंस्टॉल कर देना है। तो ये देखिए मेरा wear fit pro installation progress है और ये मेरा इंस्टॉल हो चुका है। तो अब मुझे इसे ओपन करना है वो ऐप को, और जैसे ही आप ओपन करेंगे बेसिक परमिशंस आपको यहाँ पे देनी होगी। तो ये मैं यहाँ पे परमिशन दे देता हूँ। अब लॉगिन करना है आपको इसमें, तो आप गूगल से या अपनी आईडी पासवर्ड से क्रिएट भी कर सकते हैं रजिस्टर करके। तो ये देखिए मैंने इसमें लॉगिन कर लिया, मेरा ईमेल आईडी वगैरह डाल करके। आप चाहें तो इसमें अपनी रजिस्टर करके नई आईडी भी बना सकते हैं, गूगल से डायरेक्ट लॉगिन भी कर सकते हैं। तो ये मेरा बेसिक एप्लीकेशन आ गई। इसमें आपको सबसे पहले एक्सेस देने होंगे, ये सब आपको बताएगा प्राइमरीली, आपको ये सारे एक्सेस इसमें दे देने हैं। जीपीएस का एक्सेस हो गया, लोकेशन परमिशन हो गया। तो ये सारा करने के बाद में आपको डिवाइसेस में जाना है, और जैसे ही आप डिवाइसेस में जाएंगे आपको यहाँ पे क्लिक करना है ऐड डिवाइस। अब ये नियर बाई में फाइंड करा और ये देखिए आपको HW-7 Max दिख गया, तो इसे कनेक्ट कीजिए। तो ये देखिए यहाँ पर मेरे पास ऑप्शन आ गया Bluetooth pairing HW-7 Max, आपको यहाँ पे अलाउ कर देना है और ये मेरा कनेक्शन सक्सेसफुल हो चुका है। अब आपको यहाँ पे बैक जाना है, कैरी आउट, ओके। सो ये सब नोटिफिकेशंस और उसके रिगार्डिंग सब आपको यहाँ पर परमिशंस मांगेगा जो आपको यहाँ पे देनी होगी इसको। अगर आप नहीं देंगे तो आपको नोटिफिकेशंस वगैरह जो है वो प्रॉपरली वॉच में नहीं मिलेंगे। ये देखिए ये सारे परमिशंस आपको दुनिया भर की कॉन्टैक्ट्स हो गया, एसएमएस वगैरह की देनी होगी, जिससे कि आपको सारा ये सारे नोटिफिकेशंस वगैरह आपको मिल पाए। तो ये पूरा प्रोसीजर जब आप कर लेंगे, मैं भी इसको एक को स्किप ज़रूर कर लूँगा यहाँ पर। तो ये सब कर लेने के बाद में मेरा आप देख सकते हैं यहाँ पे कनेक्शन स्टैब्लिश हो चुका है। अभी भी ये कनेक्शन तो हो गया, मगर फिर लोग कई बोलते हैं कि सर यहाँ पे नोटिफिकेशन वगैरह सब कुछ आ रहा है, बट प्रॉब्लम ये आ रही है कि हम लोग कॉल नहीं कर पा रहे हैं किसी को भी। ये लिखा रहा है प्लीज़ पेयर Watch-Call. तो ये प्रॉब्लम सबसे बड़ी प्रॉब्लम है, लोगों को समझ नहीं आता कि इससे कैसे कनेक्ट करना है। उसके लिए आपको ब्लूटूथ ऑन करना पड़ेगा अपना मोबाइल का। और यहाँ पे अभी आप देख रहे हैं आपको कोई ऑप्शन नहीं दिखा रहा Watch-Call का।
यहाँ पर अभी भी अवेलेबल डिवाइसेस में कुछ भी ऑप्शन नहीं दिखा रहा है। तो ऐसे में आपको क्या करना है, आपको यहाँ पर जाना है, वॉच में स्लाइड डाउन करना है और ये जो टॉप का ऑप्शन देख रहे हैं इस पर क्लिक कीजिए और अब दोबारा से इसको सर्च होने दीजिए। ये देखिए अब इसमें Watch-Call का ऑप्शन आ चुका है। तो ऐसे में आपको इसे क्लिक करना है और यहाँ पे कनेक्शन। तो जैसे ही आपने इस पर क्लिक कर लिया, अभी आपका Watch-Call भी कनेक्ट हो चुका है। तो ऐसे में आपको सिंपली क्या करना है, जाइए और डायलर ओपन कीजिए और देखिए तो ये इसमें डायल हो गया, डायलिंग ऑप्शन जो है वो मेरा यहाँ पे अब खुल चुका है। ये देखिए, तो इस तरह से आप इसके वॉच कनेक्शन को भी स्टैब्लिश कर सकते हैं, कॉलिंग कनेक्शन को भी। तो हमने जो अब तक स्टेप फॉलो किए उसमें पहला था एप्लीकेशन के थ्रू कनेक्शन, जो कि यहाँ पे जाके करना था, और दूसरा जो था वो ये था Watch-Call का कनेक्शन। और Watch-Call के कनेक्शन को स्टैब्लिश करने से पहले एक कंडीशन है कि हमें इसे यहाँ पर डिसेबल करना। तो ये जो ब्लूटूथ वाला फंक्शन है ये अभी येलो दिख रहा है, इस केस में Watch-Call एक्टिवेट नहीं होगा और जैसे ही ये ब्लैक हो जाएगा Watch-Call आपका एक्टिवेट हो जाएगा और फिर आप उसे यहाँ पे कनेक्ट कर सकते हैं। एक और बात, कई बार लोग मुझे कहते हैं कि हम जैसे ही इसको एक्टिवेट करने की कोशिश कर रहे हैं हमें यहाँ पे दिखाता है लो बैटरी। तो एक चीज़ ध्यान रखिएगा कि इस Watch-Call फंक्शन को एक्टिवेट करने के लिए, इस फंक्शन को एक्टिवेट करने के लिए battery percentage should be about 25%। वैसा होने पर ही आप अपने मोबाइल से जो है Watch-Call के फीचर को यूज़ कर पाएंगे। तो ये था हमारा HW-7 से रिलेटेड वीडियो। अगर आप इस वॉच को परचेज भी करना चाहते हैं तो इस नंबर पे Whatsapp कर सकते हैं। आपको और कोई भी वॉच के कनेक्शन से रिगार्डिंग क्वेरी हो तो मुझे कमेंट बॉक्स में लिखिए।